मध्य परदेश में किसानों के सहारे सत्ता में आई कॉंग्रेस सरकार से परदेश के किसान भी नाखुश है कॉंग्रेस ने किसानों को दो लाग का लालस देकर सरकार तो बना ली लेकिन बेचारे सरकार की अब कोई नहीं सुन रहा परदेश के किसान हर परकार की मार जेल रहा है फिर चाहे प्रकृति की हो या महंगाई की आपको बता दे कि आज भोपाल की MP नगर में किसानों ने चुराहा पर अर्ध नगन होकर रोटी मांगर परदर्शन किया और सरकार के खिलाफ खूब नारेबाजी की क्या है पूरा मामला आएए हम आपको दिखाते हैं भोपाल से हमारे समधाता अमर वर्मा की रिपोर्ट का जन्म है और भगवान बल्राम ने मुझे जगया है कि उठो लिखो इतिहास नया किसान क्या सोया है अरे तेरा सोसन होता जा रहा है आज हमारी फस्टे होने-पोने-दाम में ये खरीद रहे हैं और उपर से समर्थन मुल्लत दे करते हैं साथ और आज ये पैसे से हम करते हैं हमारे भूडे माबाप का हिलाज ने करवा पाते हैं हमसे दोई-गोली का खर्जान है सरकार जो समर्थन मुल्लत दे करती है वो समर्थन मुल में तीसरे रोज हसल भिखना चाहिए और जो मून का समर्थन मुल्ल उनने ते किया बाद से तीसरे रोज समर्थन मुल्ल चालू हो जाना चाहिए हर जगे अगर इनने आती सिग्र नहीं किया तो हम उक्र आंदोलन नहीं मा उक्र आंदोलन पुरे देश में चालू कर देंगे अगर ये आती सिग्र नहीं जागे तो हम उधल उधल भी कर देंगे अरे इनको तो हमने बनाया खिसान और मजदूर ने देश का निर्मान किया इनको पुर्चियों पे हमने बटाया। केम्टी नगर में इंका धर्नप्रता सिंचारी है, केम्रमन दिनेश के साथ अमर वर्मा समझ यक्षी बेश गोपाल।